The live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, the live TV आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं आदित्य कुमार। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद अडानी की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। अभी तक अडानी राहत की सांस नहीं ले पाए हैं। SBI का पैसा अडानी की कंपनियों में लगा हुआ था, एलआईसी का पैसा अडानी की कंपनियों में लगा हुआ था, उसको लेकर आम जनता चिंतित है। लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि SBI में अपना कुछ शेयर जो है वो अडानी ने गिरवी रख दिया है, क्योंकि मुसीबतें कम होने का नाम नहीं ले रही और ऐसे में जब जनता मोर्चा खोल देगी तो फिर मुश्किलें और बढ़ जाएंगी। आप समझ रहे हैं किस तरीके से बचाने की कोशिश अडानी को लगातार की जा रही है। आरएसएस लगातार जो है वो कह रहा है कि कुछ वामपंथी लोगों की विचारधारा से जुड़े हुए लोग जो थे वो एक साजिश रच रहे हैं, जबकि हकीकत यह है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद ना अडानी की तरफ से कोई एक्शन लिया गया ना कुछ नहीं, क्योंकि अडानी के शेयर उसके बाद गिरे और यह हकीकत है। अब देखिए, एनबीटी नवभारत टाइम्स में खबर छपी हुई है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट से हुए नुकसान के बाद अडानी ग्रुप ने भारतीय स्टेट बैंक में क्या गिरवी रखा, जाने क्या है मामला। ये हेडलाइंस लिखी है कि अब आप देखिए क्या क्या कुछ गिरवी रखा है। दरअसल अडानी ग्रुप की कंपनियों के शेयरों में काफी गिरावट देखने को मिल रही है। अमेरिकी रिसर्च फर्म के रिपोर्ट आने के बाद से ही अडानी ग्रुप को काफी नुकसान उठाना पड़ा है। अब अडानी ग्रुप की तीन कंपनियों ने अपने अतिरिक्त शेयर भारतीय स्टेट बैंक की इकाई SBI कैप ट्रस्टी के पास गिरवी रखे हैं। 24 जनवरी 2023 को यह रिपोर्ट आई थी, जिसके बाद अडानी ग्रुप को अब तक जो बताया जा रहा है वो 100 अरब डॉलर से ज्यादा का नुकसान हो चुका है, ऐसा बताया जा रहा है। इसकी अगर गिनती करने आप जाएंगे तो आप नहीं समझ पाएंगे कितना बड़ा नुकसान अडानी ग्रुप को हुआ है। ग्रुप की तीन कंपनियों ने अपने अतिरिक्त शेयर गिरवी रखे हैं, अब गिरवी रखने ही पड़ेंगे। अमेरिकी रिसर्च फर्म हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद से अडानी ग्रुप को काफी नुकसान हो चुका है। हिंडनबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में अडानी ग्रुप पर कई गंभीर आरोप लगाए थे। 24 जनवरी 2023 को इस रिपोर्ट के सामने आने के बाद से ही अडानी ग्रुप के ज्यादातर शेयरों में गिरावट देखी जा रही है। अडानी ग्रुप की कंपनियों को 100 अरब डॉलर से ज्यादा का नुकसान उठाना पड़ रहा है। अडानी समूह की तीन कंपनियों ने अब भारतीय स्टेट बैंक यानी कि SBI के पास अतिरिक्त शेयर गिरवी रखे हैं। शेयर बाजारों को कंपनी की ओर से भेजी गई सूचना में बताया गया है कि समूह की कंपनियों Adani ports and special economic zone, Adani green energy और अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड ने अपने शेयर SBI की इकाई SBI कैप ट्रस्टी कंपनी यानी SBI कैप ट्रस्टी को के पास गिरवी रख दिए हैं। जानकारी के मुताबिक अडानी ग्रीन एनर्जी के 60 लाख अतिरिक्त शेयरों की गिरवी रखने के बाद SBI कैप के पास कंपनी के कुल शेयरों के एक दशमलव शून्य छह प्रतिशत शेयर गिरवी हो गए हैं। एपीएसईजेड के और 75 लाख शेयर गिरवी रखे गए हैं। इसके बाद एपीएसईजेड के शेयरों का एक प्रतिशत SBI कैप के पास गिरवी हो गया है, जबकि अडानी ट्रांसमिशन, जो कि अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड है, के 13 लाख और शेयरों के गिरवी रखने की से इसके कुल शून्य दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत शेयर गिरवी हो गए हैं। तो ये आप समझिए कि इस तरीके से ही गिरवी रखे गए हैं शेयर, और अब अडानी परेशान है कि क्या होगा। दरअसल शेयरों में लगातार गिरावट आ रही है। जब से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई है उसके बाद से अडानी ग्रुप की कंपनियों के शेयरों में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है।
तेरह फरवरी 2023 को भी अडानी ग्रुप के शेयरों में गिरावट देखने को मिली। अडानी ग्रुप की फ्लैगशिप कंपनी अडानी एंटरप्राइजेस का शेयर सोमवार को सात दशमलव छह शून्य फीसदी या एक सौ चालीस रुपए पैंतीस पैसे गिरकर सत्रह सौ सात रुपए पर बंद हुआ। यह शेयर आज अठारह सौ सैंतालीस दशमलव तीन पांच रुपए पर खुला था। अडानी पोर्ट का शेयर सोमवार को पाँच दशमलव दो पाँच फीसदी या कह सकते हैं तीस दशमलव छह पाँच रुपए गिरकर पाँच सौ तिरपन दशमलव दो शून्य रुपए पर बंद हुआ। अडानी पावर के शेयर लगातार लोअर सर्किट लग रहा है। आज भी ये लोअर सर्किट पर बंद हुआ। यह शेयर पाँच फीसदी या आठ दशमलव दो शून्य रुपए से घटकर एक सौ छप्पन दशमलव एक शून्य रुपए यानी एक छप्पन दशमलव दस पैसे पर बंद हुआ। अडानी ट्रांसमिशन के शेयर में भी लगातार लोअर सर्किट लग रहा है। ये शेयर आज लोअर सर्किट पर ही खुला था और लोअर सर्किट पर ही बंद हुआ। अडानी ग्रीन के शेयर भी लगातार लोअर सर्किट पर लग रहा है। ये शेयर पाँच फीसदी या छत्तीस रुपये पंद्रह पैसे गिरकर छः सौ सतासी रुपये पचहत्तर पैसे पर बंद हुआ। अडानी टोटल के स्टॉक में भी लगातार लोअर सर्किट लग रहा है। इसमें भी अगर बात की जाए ये शेयर पाँच फीसदी या कह सकते हैं बासठ रुपये नब्बे पैसे गिरकर एक हज़ार एक सौ पंचानबे रुपये पैंतीस पैसे पर बंद हुआ। अडानी विल्मर का शेयर पाँच फीसदी ये इक्कीस रुपये अस्सी पैसे गिरकर चार सौ चौदह रुपये तीस पैसे पर बंद हुआ। यह शेयर आज चार सौ पच्चीस रुपये पर खुला था। यानी लगातार शेयरों में गिरावट हो रही है। ऊपर जो देखा जा रहा है शेयर जब खुल रहे हैं तो उसके बाद कहीं पाँच फीसदी, कहीं छः फीसदी, कहीं ऐसे ये गिरावट देखने को मिल रही। तो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद अडानी राहत की सांस नहीं ले पा रहे हैं, उनकी मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। उनको लग रहा है कि कुछ ना कुछ राहत की खबर आएगी, लेकिन जिस तरीके से सरकार भी बचाव में उतरी है, ऐसा कहा जा रहा है, कुछ राजनीतिक विशेषज्ञ ऐसा मान रहे हैं कि अगर देखा जाए तो टीवी चैनल्स पर ना डिबेट में भारतीय जनता पार्टी के लोग जाते हैं, न सदन में इस बारे में चर्चा हो रही है कि अडानी ने इतना सारा बड़ा घोटाला कर लिया है, इस पर चर्चा की जाए, वहाँ भी कोई चर्चा नहीं हो रही है। और साथ ही साथ आप देख रहे हैं किस तरीके से अडानी के शेयर लगातार गिर रहे हैं और अडानी की तरफ से ये दलील दी जा रही है, उनके लोग ये कह रहे हैं कि नहीं अभी चीज़ें क्या होंगी क्या नहीं होंगी, बदलेंगी नहीं बदलेंगी, लेकिन इससे आप समझ सकते हैं हिंडनबर्ग ने अडानी ग्रुप को भारी नुकसान पहुंचाया है। अब कंपनी अपनी स्ट्रेटजी बदलने की कोशिश कर रही है, इस पर भी चलिए बातचीत कर लेते हैं। हिंडनबर्ग ने अडानी ग्रुप को पहुंचाया भारी नुकसान, अब कंपनी ने बदली अपनी स्ट्रेटजी। दरअसल हिंडनबर्ग के भंवर से बाहर निकलने के लिए अडानी ग्रुप ने जो प्लानिंग की है उसमें कर्ज भुगतान, कैश बचाने, कैपिटल एक्सपेंडिचर प्लान में कटौती और गिरवी रखे शेयरों को छुड़ाना भी शामिल है। इसके अलावा गौतम अडानी ने शॉर्ट सेलर फर्म की कानूनी लड़ाई लड़ने की भी तैयारी कर ली है।
ये सब चीज़ें की जा रही हैं, लेकिन फिलहाल क्या इससे फायदा हो पाएगा ये भी अपने आप में बड़ा है। बीते 20 दिनों में भारी नुकसान झेल रहे ग्रुप ने शॉर्ट सेलर फॉर्म फर्म से आर पार की कानूनी लड़ाई लड़ने की तैयारी की है। साथ ही अपना पूरा फोकस डैमेज कंट्रोल पर लगा दिया है। इसके लिए कर्ज चुकाने से लेकर लागत में कैश बचाने पर ध्यान केंद्रित कर रहा है। शेयरों में आई सुनामी के चलते हुए नुकसान के बाद अदानी ग्रुप ने अब अपने रेवेन्यू ग्रोथ टारगेट को 40 फीसदी से घटाकर करीब आधा कर दिया है। बीते महीने 24 जनवरी को पब्लिश हुई अमेरिकी फर्म हिंडनबर्ग के रिसर्च के मुताबिक ऐसा तत्काल असर अडानी ग्रुप पर देखने को मिला कि अब तक उसे हर रोज बड़ा घाटा झेलना पड़ रहा है। अट्ठासी गंभीर सवालों को उठाने वाली यह रिपोर्ट जारी होने के बाद से अब तक समूह का मार्केट कैप 117 अरब डॉलर के से ज्यादा गिर चुका है। शेयरों में आई गिराव, जोरदार गिरावट के चलते गौतम अडानी की नेटवर्थ बुरी तरह प्रभावित हुई है और दुनिया के अरबपतियों की लिस्ट में चौथे पायदान से वो एकदम खिसक कर टॉप ट्वेंटी से भी बाहर हो गए हैं। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक अडानी ग्रुप अगले वित्त वर्ष के लिए रेवेन्यू ग्रोथ टारगेट को पूर्व अनुमान 40 फीसदी से घटाकर 15 से 20 फीसदी कर सकता है, यह बताया जा रहा है। लेकिन अभी कहीं से भी कोई राहत की खबर नहीं आ रही है। अब ये जो भी हिंडनबर्ग के लिए फैसले लिए जा रहे हैं, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद जो अब अडानी ग्रुप करने की सोच रहा है, लेकिन उससे कोई जो है मतलब फायदा मिलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। ललन टॉप ने भी खबर लिखी है कि हफ्ते के पहले दिन ही शेयर मार्केट गिरा, अडानी ग्रुप को कितना नुकसान हुआ, ये नुकसान ही बताया जा रहा है। दरअसल forensic financial research firm Hindenburg की रिपोर्ट जारी होने के बाद से भारतीय शेयर बाजार में काफी हलचल देखी जा रही है। सोमवार 13 फरवरी को बीएसई सेंसेक्स 250 अंकों गिरावट के साथ साठ हजार चार सौ इकतीस अंकों पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी 50 इंडेक्स पचासी अंकों की गिरावट के साथ 17,700 पर बंद हुआ। टाइटन कंपनी के शेयरों में सबसे ज्यादा बढ़ते देखने को मिली। उधर अडानी ग्रुप के शेयरों में गिरावट लगातार जारी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मूडीज ने अडानी ग्रुप के चार स्टॉक्स की रेटिंग घटा दी है। इसका नतीजा हुआ यह कि 13 जनवरी को अडानी इंटरप्राइजेस के शेयर सात दशमलव पांच फीसदी गिरे, जबकि अडानी पोर्ट्स के शेयर पांच दशमलव पांच फीसदी गिरावट आई है। वहीं SBI और एम्फोसिस के शेयरों में भी गिरावट देखने को मिली, दोनों में दो दशमलव पांच फीसदी गिरावट हुई है। इधर मार्केट से कुछ कंपनियों के लिए अच्छी खबर भी है, लेकिन अडानी के लिए लगातार बुरी खबरें ही सामने आ रही हैं। अब क्योंकि ये गिरवी भी गिरवी भी रख दिया गया है SBI में, और अब क्या करेंगे अडानी ये समझ नहीं आ रहा, क्योंकि लगातार जब से ये खबर आई है कि अडानी ग्रुप ने बड़ा घोटाला किया है हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद, तब से अडानी ग्रुप सांस नहीं ले पा रहे हैं, लेकिन गिरावट लगातार जारी है और 117 अरब डॉलर का नुकसान हो चुका है। यह बहुत बड़ी रकम है जिसका नुकसान हो गया है। कभी चौथे पायदान पर रहने वाले गौतम अडानी अब सीधे टॉप 20 से भी बाहर हो गए हैं। अब आगे क्या होगा ये वक्त बताएगा, लेकिन फिलहाल तो बचाने के लिए मीडिया पूरी तरीके से लगा हुआ है, सब जगह बचाव की कोशिश की जा रही है, लेकिन फिलहाल क्या ऐसा संभव हो पाएगा ये सवाल बहुत बड़ा है। तो the live TV को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि सच खबर आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार।
The live TV, सच सबसे आगे।